अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to food with Nimra channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत ही मज़े में होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं आप सबके साथ बाज़ार से कई ज़्यादा अच्छी और क्रिस्पी peanut Chikki की रेसिपी सिखाने वाली हूँ, या आप लोग इसको peanut की गज्जक भी कह सकते हैं। और जो इसको पहली दफ़ा बनाएगा तो उसकी पहली दफ़ा में ही इतनी अच्छी परफेक्ट और क्रिस्पी बनेगी, क्योंकि मैं आज आपके साथ इसकी टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूँगी, तो आप लोगों ने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। चिक्की बनाने से पहले आप लोगों ने प्लेट को ना अच्छे से ग्रीस करके रख लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक ना मोल्ड लिया है केक का, क्योंकि इसकी ना सरफेस फ्लैट होती है। फिर इसके बाद मैंने एक बेलन लिया है। अब इस दोनों चीज़ों को ना मैं अच्छे से ग्रीस कर लेती हूँ थोड़े से ऑयल से। आप लोग घी से भी कर सकते हैं और मक्खन से भी कर सकते हैं ग्रीस। और ज़रूरी नहीं है कि आपके पास केक मोल्ड ही हो, आपके पास कोई भी सिल्वर या स्टील की प्लेट हो तो आप लोग उसको भी ना अच्छे से ग्रीस कर सकते हैं। बस उसकी जो सरफेस है वो फ्लैट होनी चाहिए। ग्रीस करके हम इन दोनों चीज़ों को साइड पर रख देते हैं। अब हम लोगों ने मूंगफली को रोस्ट कर लेना है, यानी कि सेक लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक कप के करीब मूंगफली ली है और ये कच्ची मूंगफली है, आप लोगों को इजीली मार्केट में मिल जाएगी। मैं कच्ची मूंगफली यूज़ कर रही हूँ तो इसलिए मैं यहाँ पे तकरीबन दो से तीन मिनट इसको अच्छे से रोस्ट करूँगी। आप लोगों ने इसकी फ्लेम स्लो टू मीडियम रखनी है। हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये जल्दी से जल जाएगी, उसका कलर चेंज हो जाएगा और ये कड़वाहट भी देगी। तो आप लोगों ने इसको स्लो मीडियम फ्लेम पर ही अच्छे से रोस्ट कर लेना है। और peanut Chikki बनाने के लिए आप लोगों ने मूंगफली पतली और लंबी वाली लेनी है। अगर आप लोग छोटी और मोटी वाली लेते हैं तो फिर उसमें ऑयल ज़्यादा होता ही आपकी peanut Chikki ना अच्छे से क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो आप लोगों ने पतली और लंबी वाली लेनी है। मूंगफली हमारी अच्छे से रोस्ट हो चुकी है, इसका हल्का हल्का सा कलर चेंज हो गया है और बहुत ही अच्छे से इसमें खुशबू आ रही है। अब इसको हम लोग प्लेट में निकाल के जल्दी से साइड पर रख लेते हैं। अब एक कप मैंने यहाँ पे गुड़ लिया है और गुड़ तो हमारी सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद होता है। तो आप लोगों ने गुड़ के ना छोटे छोटे से पीसेस कर लेने हैं, क्योंकि ना हम लोगों ने इसको मेल्ट करना है तो ना ईजीली मेल्ट हो जाएगा। और साथ ही हम लोगों ने टू टेबल स्पून के करीब पानी ऐड करना है। बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे, बस टू टेबल स्पून इनफ रहेगा। अच्छे से ना ये मेल्ट हो जाएगा। अब आप लोगों ने इसकी फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देनी है, बिल्कुल जो स्लो वाली आँच होती है ना बिल्कुल वो कर देनी है। अगर आप लोग इसको मीडियम फ्लेम पे भी कुक करेंगे ना तो ये जल्दी से जलने लग जाएगा और ये अच्छे से मेल्ट भी नहीं होगा। तकरीबन आपको लोगों को चार मिनट या तीन मिनट लगेंगे इसको मेल्ट करते हुए और आप लोगों ने बिल्कुल दम वाली आंच पे इसको अच्छे से मेल्ट कर लेना है। गुड़ के मैंने छोटे छोटे पीसेस कर लिए थे तो इसलिए बहुत ही अच्छे तरीके से ना मेल्ट हो चुका है। अब इसमें कोई भी लम्स नहीं है। जब ये ना अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तो फिर इसमें हम लोग वन टेबल स्पून के करीब ऑयल ऐड कर देंगे। इसमें बहुत ही अच्छी से शाइन आ जाएगी। आप लोग चाहे तो यहाँ पे बटर और देसी घी भी ऐड कर सकते हैं या सिंपल घी भी ऐड कर सकते हैं। ऑयल ऐड करने के बाद भी आप लोगों ने इसको अच्छे से ना मिक्स करते हुए पकाते रहना है। आप लोगों ने गुड़ को इस तरीके से चेक करना है कि मैंने एक प्याली में पानी ले लिया है सादा और उसमें से हम लोगों ने थोड़ा सा मिक्सचर डालना है गुड़ वाला। और अगर ये सेट हो जाता है अच्छे से तो हमारा जो मिक्सचर है गुड़ वाला वो अच्छे से रेडी हो चुका है।
अगर ये बहुत ही नरम नरम सा है तो अभी हम लोग इसको थोड़ा सा और कुक कर लेंगे। अभी मुझे यहाँ पे थोड़ा सा नरम नरम लग रहा था, इसलिए मैं इसको तकरीबन एक मिनट और अच्छे से कुक करूँगी। और जब ये मुझे बिल्कुल सही लगेगा कि नहीं अच्छे से क्रिस्पी हो चुका है, तभी हम लोगों ने इसके अंदर ना और बाकी की चीज़ ऐड करनी है। तो गुड़ को थोड़ी देर और पका लेते हैं, यानी कि एक मिनट के लिए। फिर इसके बाद आप लोगों ने मीठा सोडा इसमें ऐड करना है वन पिंच के करीब। इससे ना जब हम लोग चिक्की को खाएंगे तो ना हमारे दांतों में वो गुड़ चिपकेगा नहीं। तो आप लोग ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छी सी टिप है। तो आप लोग ये डाल के भी इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फिर जो आप लोगों ने मूंगफली को भून के रखा हुआ था वो इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से आप लोगों ने जल्दी जल्दी से चम्मच चलाते रहना है, क्योंकि उन्हें बहुत जल्दी पैन में ही सेट होना स्टार्ट हो जाती हैं। फ्लेम बिल्कुल आप लोगों ने स्लो ही रखनी है। अच्छे से आप लोगों ने इसको मिक्स कर लेना है। तमाम गुड़ आपका peanut पे जैसे ही ना कोट हो जाता है, फिर आप लोगों ने फ़ौरन से जो ग्रीस करके प्लेट रखी हुई थी उसके ऊपर निकाल लेना है। यहाँ पे अगर आप लोग देर करते हैं तो नहीं अकड़ना स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि ये सेट होना स्टार्ट हो जाएगी। आप लोगों ने गरम गरम में ही जल्दी जल्दी से इसको बेल लेना है ताकि इसकी शेप अच्छी आ जाए। तो अब मैंने इसको जल्दी जल्दी से बेल रही हूँ और ये आप लोग देख सकते हैं मैंने इसको बिल्कुल फ्लैट कर लिया है। और यहाँ पे ये अभी गर्म ही है तो मैं इसकी ना साइड्स कट कर रही हूँ, यानी कि मैं इसको शेप दे के रख रही हूँ। अगर ये सेट हो जाएगी तो फिर हम लोगों को ना शेप देना इसको मुश्किल हो जाएगा, फिर ये अच्छे से शेप में कट नहीं होंगी। तो इसलिए आप लोगों ने थोड़ा गर्म गर्म में ही जल्दी जल्दी से काम करना है और हाथ बचा के करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म होती है तो आपका हाथ भी जल सकता है। peanut Chikki को आप लोग अपने हिसाब से कट कर सकते हैं, जितना आप लोगों को छोटी चिक्की रखनी हो उतनी रख सकते हैं, या जितनी आप लोगों को पतली चिक्की रखनी हो उतना आप लोगों ने इसको बेल लेना है। तो मैंने तो अच्छे से इसको फ्लैट करने के बाद इसके ना वो कट लगा दिए हैं और मैं इसको स्क्वायर ही रख रही हूँ। चिक्की बनाना बहुत ही आसान है। अब आप लोगों ने भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और मुझे कमेंट्स में बताना है। कट लगाने के बाद आप लोगों ने इसको ऐसे ही छोड़ देना है काउंटर पे, पंखे के नीचे छोड़ देंगे हम लोग इसको तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए। अब मैं आप लोगों को एक से डेढ़ घंटे बाद का क्लिप दिखाऊंगी।
वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं या फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं या पहले से देख रहे हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जल्दी से bell icon को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी न्यू न्यू recipes और वीडियोस की नोटिफिकेशन से आप लोग बाखबर रहें। और अगर आप लोग चाहें तो मुझे Instagrram पे भी फॉलो कर सकते हैं food with Nimra के नेम से। वहाँ पे आप लोग जो भी recipes वगैरह बनाएं तो मुझे ना पिक्चर टैग भी कर सकते हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अब अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
अब मैं आप लोगों को एक से डेढ़ घंटे बाद का क्लिप दिखा रही हूँ। बहुत ही अच्छी तरीके से हमारी चिक्की यहाँ पे सेट हो चुकी है। अब हम लोग इसको डीमोल्ड कर लेते हैं। बहुत ही आराम से बाहर आ जाएगी क्योंकि हम लोगों ने इसको पहले ही कट कर लिया था। और ये जब मैंने इसकी साइड्स निकाली है, इसकी टेंशन मत लें कि ये तो वही वेस्ट हो गई। नहीं नहीं, ये तो चखने चखने में ही ख़त्म हो जाती हैं। जैसे ही आप लोग बनाएंगे तो आप लोग बोलेंगे यार मैं चक्कर तो देख लूँ, तो ये चखने में ही ख़त्म हो जाएंगी। बाकी आप लोग चिक्की जो चेक कर सकते हैं कितनी अच्छी सी ना ये रेडी हुई हुई है। और ये चिक्की बनाने के बाद आप लोग इसको एक महीने से ज़्यादा के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं क्योंकि ये ख़राब तो होने वाली नहीं है। बस आप लोगों ने एयर टाइट बॉक्स या कंटेनर में डाल के इसको रखना है। अब मैं आप लोगों ने इसकी ज़रा क्रिस्पीनेस की भी आवाज़ सुना देती हूँ कि कितनी अच्छी सी क्रिस्पी क्रिस्पी है।
वीडियो पसंद आई हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे न्यू है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मज़ेदार रेसिपी सीखने के लिए। नेक्स्ट रेसिपी या वीडियो में मिलते हैं। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।